जिस जिस ने भी आपका दिल दुखाया है या जितनी बार भी आपका दिल दुखाया है वो बाते आपको याद है या फिर नहीं तो आप कहेंगे वो सारी के सारी बाते आपको याद हैं और वो सबत बन चुकी है आपके जीवन के लिए और उससे ही आप जीवन जीना सीख तो वो अब आपके लिए सबत बन गया है कि आपको कैसे लोगों पर भरोसा करना चाहिए इसलिए उन घटनाओं को याद करो जिनों ने आपको दुखी किया है अपने आपसे पूछो कि इससे आपको क्या सीख मिली है और अपनी डैरी मिली को और अपने जीवन में उसे अपलाए करो जीवन में सिर्फ जुखो उतना ही जतना जरूरी हो वे बज़ा जुखने से आप लोगों के एहम को बढ़ावा देते हो कहीं बार आप उस जगह पर भी जुख जाते हो जहां पर आपको जुखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप अच्चिव आपको लगता है कि आपके जुखने से कोई रिष्टा बच रहा किसी का दिल तोटने से बच रहा है लेकिस सामने वाला वेक्ति इसकी बिलकुल भी इज़द नहीं करता है उसे आपकी कोई कदर नहीं होती है और ऐसी जगह पर जुखने से आप सामने वाले के एहम को बढ़ावा देते हैं और अपनी बैज़दी करवाते हैं इसली जुकों से फुतना ही जतना जरूरी हो जिसमें आपकी इज़द बरकरार है इस दुनिया में लोग आईना कभी नहीं देखते यदि उस आईने में वेक्ति के चित्र की जगह उसका सही चरित्र नजरा था क्या आपने कभी सोचा है कि खुद के बच्चे की गलती होने पर भी कोई मा दूसरे की बच्चे को क्यों डाट लगाती है क्योंकि वो मा अपने बच्चे से बहाँ ज़ादा प्रेम करती है लेकिन उस मा को इस बात को जानने में बहाँ वर्ष लग जाएंगे कि उस प्रेम की वज़ा से उस बच्चे का भविशी खराब हो चुका है अलेक्सा टाइम क्या हुआ है समय बपहर की दो बच की बयानीस मिनट है जब भी आप अलेक्सा से कुछ मांगते हैं तो वो आपको बदले में कुछ देती है लेकिन जब आप अलेक्सा से कुछ नहीं मांगते हैं तो वो आपको कुछ नहीं देती है कुछ लोग जादा बड़ा मांगते हैं तो उन्हें मिलता है लेकिन कुछ लोग बहाँ थोड़ा मांगते हैं लेकिन उमीद बहाँ जादा की करते हैं तब उन्हें वो चीज नहीं मिलती है, जितना मांगोगे सिर्फ उतना ही मिलेगा, कई बार आपको लगता है कि आपको बिना मांगे सब कुछ मिल जाए, लेकिन लाइफ में ऐसा बिलकुल भी नहीं होता है, यदि आपको कुछ चाहिए, तो आपको उसके लिए मांगना याद रखना कि जिन्दगी में हमें बहुत कुछ मुफ्त में मिलता है, लेकिन उनकी कीमत हमें सिर्फ तभी समझ में आती है, जब वो चीजें हमारे जीवन से चली जाती है, ऐसी कई सारी चीजों के लिए हमें ग्रैटिट्यूट में हैसूस करना चाहिए, जो हमारे जीव की लोड़ कर सिर्फ यादे आती है, वक्त नहीं, जिन्देगे की परिक्षा भी कितनी वफादार है, उसका पेपर कर दो है।